सिमाब अक्पराबादी जी का शेर है हुम्रे दराज मांग कर लाए थे चार दिन दो आरजू में कट गए, दो इंतजार में आसे है जो इस देश के लोगों की हालत है पिछली छे सालों में एतिहासिक बेरोजगारी और बेरोजगारी की बज़े से रोज आत्मत्या कर दे युवा और किसान घिसट कर चलती हुई जीडीपी बढ़ता हुआ राजखोशिय घाटा और महगाई से रोज दो दो हाथ करता हुआ भारत का एक आमनागरिक अगले आने वाले एक फरवरी को भारत सरकार अपना बज़ट पेश करेगी और कॉंगेस पार्टी ने ये तै किया है कि आने वाले छे दिनों में हम रोज एक स्पेसल प्रेस वारता करेंगे और जो जनता के मुद्दे हैं और स्विवस्था से जुड़े मुद्दे वो एक एक करके हम आपके समक्ष लाएं और ये अपेक्षा करेंगे कि आप उन मुद्दों को सरकार तक पहुंचाएंगे जिसे की देश की जनता को रहत मिले आज की प्रेस वारता के लिए हमारे साथ है आदरी सुप्रिया स्विरेट जी मैं उनसे आगरह करूंगा कि वो अपने मुद्दे पर आज के मुद्दे पर प्रकाश डाले धन्यवाद प्रनव जी आप सब लोगों को मेरा नमस्टकार एक प्रीवियस अवतार में मैंने करीब 15-16 बजट कवर किया है तो बजट पे बोलना आसान नहीं होता है क्योंकि आखड़ों से बात करी जाते हैं और इस सरकार का आखड़ों पर कोई भरोसा नहीं है और यूस करने की आदत नहीं है लेकिन फिर भी हमारी कोशिश यह है कि एक responsible opposition के नाते एक जिम्मेदार opposition और विपक्ष के नाते हम मूल मुद्दों की बात करें और focus वापस economy पे लाएं क्योंकि कहीं पर हमारा आपका और सबका जो प्रभावित करने वाला मुद्दा है वो इस समय आर्थिक मंदी है बेरोजगारी है और जो आने वाला budget है वो शायद इन चीजों को address करेगा यह हम आशा करते हैं मैं इसलिए ये बात कहती हूँ क्योंकि पिछले चार सालों में financial year 17 में 2016-17 में नोट बंदी हुई demonetization हुआ 17-18 में GST लागू करी गई 18-19 में economic slowdown होना शुरू हुआ और quarter दर quarter तिमाही दर तिमाही ग्रोट गिरती गई और फिर 19-20 का जो वित्यवर्ष होता है उसमें सरकार denial में रही और जो slowdown है वो और entrench हो गया जिसको कहते है कि और deepen हो गया तो आज जब हम budget से शायद 5 दिन पहले बात करते हैं we are at the brink of stagflation we are at the risk of this stagnating economy slipping into stagflation and I say that with all responsibility मैं पुरी जिम्मेदारी के साथ कहते हूँ कि हम लोगों की जो economy है जो इंदिया की आर्थिक विवस्ता है आर्थ विवस्ता है वो कहीं न कहीं stagflation की और बढ़ती हुई दिख रही है और इसलिए दिख रही है क्योंकि inflation बढ़ता जा रहा है inflation peak हो रहा है 7.4% last reading थी और growth की दर धीमी होती जा रही है economy धीमी होती जा रही है पहला मुद्द stagflation और मैं यह समझती हूँ मैं जानती हूँ appreciate करती हूँ कि आप में से बहुत लोगों की beat economy नहीं है finance नहीं है तो जितना इसको simplify कर सकूँगी और आपके माद्यम से लोगों को समझा सकेंगे हम लोग वही पूरी कोशिश है stagflation होता है economy slowdown होती है inflation बढ़ता है और एक ऐसी situation आ जाती है जिसमें की investment बंद हो जाता है और अब वो situation और भी जादा होगी क्योंकि investment और इस economy में हो नहीं रहा है आर्थवेवस्ता में निवेश हो नहीं रहा है और ये और बत्तर होगी situation stagflation के दौरान inflation prices जो है वो और बढ़ते हैं और ये आम आदमी पर मार है stagflation के दौरान क्योंकि investment नहीं होता है तो नौकरिया नहीं बनेंगी नौकरिया नहीं बनेंगी तो कहीं न कहीं ग्रामीड इलाकों में या शहरी छेत्रों में भी जिसको कहते हैं consumption पर मार पड़ेगी और consumption याद रखिएगा उपभोग जो है वो हमारी economy का हमारी अर्थ विवस्था का दो तीहाई हिस्सा है उपभोग हर तरे का चाहे FMCG goods हो चाहे car हो जूते हो कपड़े हो जिस भी चीज का हम उपभोग करते हैं वो हमारी economic स्थिती का दो तीहाई हिस्सा है इसलिए consumption में जो गिरावट हो रही है वो बहुत चिंता जनक है और उसके बारे में मैं दो मिनिट में बात करती हूँ तो कहीं न कहीं ऐसा लग रहा है कि stagflation के चलते investment, jobs, rural stress और consumption सब प्रभावित होगा और एक vicious cycle बन जाती है एक virtuous cycle होती है एक vicious cycle बन जाती है कि जहाँ पर low growth से jobs, jobs से consumption, consumption से investment ये प्रभावित होता जाता है और उस downward spiral से उस निरंतर गिरते graph से निकलना बड़ा मुश्किल हो जाता है हम highlight करेंगे वो fiscal situation है मैं भी जब नहीं नहीं पत्रकार बनी तो मुझे बहुत समझ में नहीं आता था क्योंकि थोड़ा सा technical होता है तो मैं try करूंगी जैसे मैंने समझा था आप लोगों को समझाने की कोशिश करूंगी आप में से काफी लोग इससे वाकिफ होंगे जो लोग economy नहीं बहुत track करते हैं उनके लिए सिर्फ मैं कह रही हूँ fiscal situation जो होती है जो राजकोशी एक हाटा होता है वो एक आकड़ा है पर वो आकड़ा मात्र नहीं है 3.3%, 3.5%, 3.8% इस तरह से पिछले 5-6 सालों से ये निरंतर बढ़ता ही गया है कंट्रोल नहीं हुआ है हमारा मानना ये और हम इसको highlight करना चाहते हैं कि पिछले 20 सालों में और इस आकड़े को ध्यान से सुनिएगा पिछले 20 सालों में पहली बार direct tax collection में घटोती हुई है पहली बार पिछले 20 सालों में direct tax collection जो income tax हम और आप पे करते हैं उसमें घटोती हुई है और ये सीधा प्रमान है घटते हुए wages का और बेरोजगारी का लोगों के पास कम रोजगार है इसलिए वो कम tax पे कर रहे हैं और पहली बार 20 सालों में दो डेकेड्स में पहली बार tax collection में गिरावट आई है और ये pain का sign है organized sector में और इसी लिए क्योंकि government की आए कम हो रही है बहुत बड़ा खत्रा है कि fiscal deficit बढ़ेगा fiscal deficit experts का कहना है कि fiscal deficit can be anywhere between 4.6 to 4.8% of the GDP and अगर GDP growth 5% से कम होती है तो fiscal deficit और बढ़ेगा एक deflator नाम की चीज़ होती है उससे correlation होता है तो अगर fiscal deficit बढ़ता है तो क्या चिंता है fiscal deficit बढ़ने की दो चिंता है fiscal deficit के बढ़ने का मतलब होता है inflation और तीवरता से बढ़ेगा prices और तीवरता से उपर जाएंगे और दूसरी चिंता ये है कि fiscal discipline को credit rating agencies Moody's हो गई, SNP हो गई, Fitch हो गई ये लोग बहुत तीवरता से और बहुत कुशागरता से देखते हैं और इनका कहना है और इनने बार-बार red flag किया है कि fiscal discipline होना ज़रूरी है तो credit ratings agencies अगर आपका fiscal discipline बढ़ेगा आपकी sovereign rating को downgrade करेंगी आपकी investment rating को downgrade करेंगी और experts का फिर से कहना है कि अगर fiscal discipline बढ़ा तो कम से कम 100 billion dollar पैसा भारतिये market उसे जो निवेश है वो निकल जाएगा और ऐसा इसलिए होगा क्योंकि जो share holders होते उनके बड़े strict criteria होते हैं वो एक certain category of investment markets में ही invest करते हैं और अगर हमारी investment rating घटी fiscal discipline बढ़ने से तो वो पैसा बाहर चला जाएगा इसलिए जरूरी है कि fiscal discipline को maintain किया जा सके मैंने दो मिट पहले consumption की बात करी थी और वो दूसरा मुद्दा है जिसको हम लोग छूना चाहते है government को जब consumption down है जब FMCG जैसी चीजें कम बिक रही है जब खाने का जो उत्पादन है वो कम बिक राए गरामीर शेत्रों में तो किसी भी responsible सरकार की responsibility होनी चाहिए थी कि consumption को बढ़ावा दे आए को बढ़ावा दे लोगों के जेब में ज़ादा पैसा डाले जिससे की वो कही ना कहीं उसको खर्चा कर सकें सरकार ने ऐसा कुछ नहीं किया और ऐसा इसलिए नहीं किया क्योंकि सरकार ने relief दी पर वो relief सरकार ने corporates को दी सरकार ने corporate tax कम किया और डेर लाक करोर रुपए का revenue गया उसको कम करने से करीब करीब डेर लाक करोर रुपए का revenue घाटा हुआ सरकार को सरकार ने वो कम किया लेकिन आम आदमी को राहत नहीं दी और consumption तभी बढ़ता जब मेरे और आपकी जेब में ज़ादा पैसा होता और हम बाजार जाके ज़ादा चीज़े खरीच सकते तो हमारा मानना यह है कि budget अगर consumption को बढ़ावा देने के लिए कुछ नहीं करेगा तो बाकी सारी बाते बेकार है consumption सबसे पहला और मूल मुद्दा है इस budget का आप ही लोगों के माध्यम से समाचार पत्रों के माध्यम से और टीवी चानल के माध्यम से खबर आ रही है कि income tax exemption limit जो है वो बढ़ाई जा सकती है अगर ऐसा सरकार करती है तो हम उसको बहुत उसका स्वागत करते हैं welcome करते हैं हम सब को कही न कही income tax relief मिलेगी लेकिन इसके साथ ही दो सवाल खड़े होते हैं पहला सवाल है कि सरकार का अलड़ी डेर लाग करोड का घाटा है corporate tax cut करने पर जिसने सुई की नोक इधर से उधर भी नहीं करी निवेश पर तो पहला सवाल यह है कि जब वहाँ पर घाटा है तो आपको अपनी budget arithmetic समझानी पड़ेगी आपको बताना पड़ेगा कि अगर आप IT exemption limit बढ़ा रहे हैं तो आपके पास पैसा आएगा कहां से कितना loss होगा कैसे उसको make up किया जा सकेगा और दूसरी चीज़ शायद जरूरी है क्योंकि एक band wagon बोगी शुरू गई है कि हम taxpayers है हम taxpayers है कहीं न कहीं है समझी का कि देश का हर व्यक्ती taxpayer है indirect tax सब लोग pay करते है एक marches की डिबबी पर मैं भी उतना tax दे रहे हैं आप भी उतना tax दे रहे हैं गाउं में भी गरीबाद में उतना tax दे रहा है हम सब एक बराबर tax pay करते हैं तो indirect tax कम करना सरकार की प्राथमिक्ता होनी चाहिए और हमारा अग्रे है सरकार से कि GST के rate rationalization की बात जरूर करिए IT exemption limit अगर आप बढ़ाते हैं उसका स्वागत है वो सरान्य कार्य होगा लेकिन कहीं न कहीं एक बड़ी जन संख्या को रहत देने की बात करिए और इसलिए GST rate rationalization के बारे में ध्यान दीजिए पाँचवी बात निवेश की करनी जरूरी है क्योंकि निवेश फिर से technical है लेकिन इन सब चीजों से related है अगर company invest करती है तो job create होती है जोब create होती है तो consumption बढ़ता है consumption बढ़ता है तो इनिवेश फिर से होता है ये एक virtuous cycle है ये एक अच्छी सकारात्मक cycle है लेकिन 8 minute फिर से थोड़ा technical बोल रही हूँ जरूर सुनियेगा power plant है दादरी में एक power plant है एक्जामपल दे रही हूँ आपको और power plant की total capacity होती है सो प्रतिशत power produce करना औसतन power production जो इस समय देश में है वो 50% उसको plant load factor कहते है औसतन power producing plants 50% power produce कर रहे है क्यों 50% कर रहे हैं और क्यों ये जरूरी है इसलिए क्योंकि electricity का generation और उसका उपभोग एक बड़ा criteria होता है एक बड़ा आंकड़ा होता है growth और industrial और economic activity को देखने का तो अगर power ही कम produce होके कम खरिदार है इसका इसका मतलब है कि manufacturing कम है इसका मतलब है कि electricity consumption कम है economic activity weak है पहला तो plant load factor हो गया और दूसरा मैंने इस माध्यम से आपको एक बार पहले भी बताया है कि जो capacity utilization होता है जो companies होती है और जिस तरह से वो अपने लोगों को और manufacturing facilities को और machine को use करती है वो मात्र 60-70 प्रतिशत है तो किस तरह से सरकार corporate India से कहेगी कि आप invest करिए वो direction ये budget निर्धारित करेगा बड़ी बड़ी बाते कर देना लच्छेदार बाते कर देना और दो शहरों को नाप कर ease of doing business index खड़ा कर देना अलग चीज़ है लेकिन corporate India जो गुडगान करती है मोधी सरकार का वो invest नहीं कर रही है और इस budget के माध्यम से investment होना बहुत जरूरी क्योंकि जब तक investment नहीं होगा वो virtuous cycle की जो wheel है जो पहिया है वो चलेगा ही नहीं इसलिए जरूरी है कि सरकार की जो नीतिया हों जो नियम हों वो investment की तरफ भी focus करें consumption और relief के साथ साथ पाच्वा मुद्धा और यह जरूरी मुद्धा फिर से है export का किसी भी economic landscape में किसी भी economy के चार पहिये होते हैं private investment public investment, export and consumption हमारा investment private down है, हमारा export down है, हमारा consumption down है, एक public expenditure थोड़ा बहुत चल रहा है लेकिन finances के deterioration के बाद उसमें भी रुकावट आईए तो जरूरी है कि export पर एक मिट ध्यान दीजे क्योंकि कोई भी economy आप उठा लीजे चाहे China हो, चाहे United States हो किसी भी economy की आप बात करें चाहे Bangladesh हो जो अब economy जाद अच्छी ग्रो कर रही है कोई भी economy higher export rate के बिना grow कर ही नहीं सकती है, क्योंकि जब export की दर बढ़ती है, तो economic दर भी बढ़ती है, तो जरूरी है कि export पर ध्यान दिया जाए और डिंगे हांकने की बात नहीं है, लेकिन एक जमाने में हमारा export 20% के लगभग था, अब पिछले 5 महीनों से लगातार निरंतर गिरता जा रहा है, और मैं एक दिन टीवी पर देख रही थी, एक वक्ता थे भाजपा के और वो कह रहे थे, लेकिन import भी घट रहा है import का घटना बुरी बात है import का घटना बुरी खबर है import के घटने का मतलब है कि कहीं ना कहीं आपके हां manufacturing economic activity हो ही नहीं रही है इसलिए import भी घट रहा है आपको वो सब चीजें import करने की जरूरत नहीं पड़ रही है तो export और import पर ध्यान देना जरूरी है क्योंकि बिना उनकी growth के आर्थिक स्थिती मजबूती से बढ़ी नहीं सकती है और पांचवी और अंतिम बात हम जरूर करना चाहेंगे चटी और अंतिम बात और ये है किसान की क्योंकि बिना किसान की आए बढ़े बिना हिंदुस्तान के जो farms है जो agriculture sector है उसका भला हुए they can be precious little done to any economy and if data is anything to go by then the agriculture sector will grow at under 2% the government had promised doubling farm incomes दुगनी करने की आए बात करी थी सरकार ने किसान की दुगनी तो छोड़ दीजे सरकार के रहमो करम के चलते आज किसान की आए आधी हो चुकी है वो debt burden के अंदर है करजे के अंदर डूबा हुआ है उसको अपनी उत्पाद का पूरा पैसा भी वसूल नहीं हो रहा है तो कहीं न कहीं ये budget सुर्खियों से हटकर सुर्खी बटोरने से हटकर कहीं न कहीं इस budget को वास्तव में खृष्ची और किसान के लिए क्या करना है वो तै करना होगा मैं अंतिम बात बस यही कहके करूंगी कि अभी थोड़े दोनों पहले प्रधान मंत्री जी दस बारा बड़े उद्योग पतियों से मिले इट कुड है बीन अ बिग कॉन्फिदेंस बूस्टिंग मेजर बट बजट कवर करने के नाते कुछ सालों से ये भी जानती हूँ बजट तो प्रिंट होने में चला जाता है पांच दिन, छे दिन पहले अब तो स्पीच प्रिंट हो रही होगी होने की तैयारी हो रही होगी तो उनके कौन से सुझाव सरकार ने इंक्लूड किये है वो हम लोग जरूर जानना चाहेंगे क्या ये सिर्फ आँख पर पट्टी बादने की बात थी वोजट पर मीटिय आयोग कर रहा है बजट पर मीटिय प्यमों में हो रही है और वहाँ पर वित्मंत्री मौझूद नहीं है कही ना कहीं ये बहुत बड़े सवाल खरा करती है confidence पे कहीं ना कहीं ये बड़े सवाल उठाती है कि क्यूं नहीं वो मौझूद थी after all budget तो वो ही present करेंगी और किस तरह कि सुजाव Indian industry से आए हमारा ये मानना है कि सरकार को इस budget के माध्यम से एक medium to long term vision Indian economy का एक strategy बनानी पड़ेगी वो musk tape bandaid approach यहां पे घटा तो यहां से भर दो वहां पे घटा वहां से भर दो यह जो घटतौली का काम है यह बंद करना पड़ेगा Indian economy needs utmost attention of the government and the government has to be prepared and which is why the world will watch मैं सिर्फ यह बात अपनी खतम करके कहना चाती हूँ कि पिछली बार budget को बही खाता बोला गया था और एक लाल कपड़े में लपेट के लाया गया था और उसके बाद rollback दर rollback हो यह थे जिससे कि Indian economy में confidence shake हुआ है investment is an act of faith जब एक व्यक्ति अपना पैसा लगाता है निवेश करता है तो वो यह सोचता है कि economic policy predictable होंगी उनकी longevity होगी वो लंबे समय तक रहेंगी और बार बार बदली नहीं जाएंगी तो सोच समझ कर हमारी आशा है budget बनाया गया है क्योंकि अदपके और कम सोचे हुए जो सुजा होते हो जब वो बजट में आ जाते हैं और उनका rollback होता है तो कहीं पर यह हमारी economic credibility और credential को ज़रूर question करते हैं मैं यह भी आप लोगों के माध्यम से viewers को बताना चाहती हूँ कि अगले 4-5 दिन हम लोग मुद्धों की specific बात करेंगे आज हम लोगों ने context set किया है state of the economy की बात करकर हम लोग मुद्धों specific बात करेंगे और उसमें हम लोग investment कैसे kick start किया जाए कैसे consumption boost हो सकता है किस तरह से exports revive हो सकते है agriculture में क्या करना चाहिए इन मुद्धों की बात जरूर करेंगे basically context set करेंगे और आशा करेंगे कि जो union budget आ रहा है वो मूल मुद्धों की बात करेगा और focus एक दुबारा से economy पर joblessness पर धीनी गती की growth पर होगा आर्थिक मंदी पर होगा और कहीं इन सब विशम परिस्थितियों से निपटने की यूजना ये budget बनाएगा धन्यवाद धन्यवाद सुप्रिया जी मैं आपसे आगरा करूंगा कि चुकि ये special economy के पर press conference है तो सवाल को अर्थिक मुद्दों पर ही रहने दे चाहां तक संबब हो आदेशी अच्छा सवाल है और इसलिए अच्छा सवाल है क्योंकि कहीं न कहीं एक सवाल ये भी उठ रहा है Indian economy में कि क्या RBI और Finance Ministry का कुछ जिसको कहते है is there some coordination between the two because they are both managers of the Indian economy सवाल इसलिए जरूरी और भी हो जाता है क्योंकि कहीं पर एक ये अप्रोच है कि अगर घाटा हो रहा है तो RBI के reserves को से जादा reserves मांग लो companies को एक दूसरे से बिकवा दो ये real divestment नहीं है ये real disinvestment नहीं है अगर HPCL को NGC खरीती है तो ना कैसे पकड़िया या घुमा के पकड़िया वो वाली बात होती है तो मेरा ये मानना है कि सरकार को budget arithmetic बहुत transparent तरीके से दिखानी चाहिए और इसलिए भी दिखानी चाहिए क्योंकि पहली बार ऐसा हो रहा है इंडियन economy में पिछले दो-तीन साल में जब experts और जो विशेशा के economy ट्रैक करते हैं वो हमारे आकड़ों पे सवाल उठा रहे हैं उनकी credibility पे सवाल उठा रहे हैं सरकार के revenue raising तरीके पे सवाल उठा रहा है तो कहीं न कहीं जरूरी है कि it should start on a clean state एक साफ तरीके से क्या घाटा है क्या नफा नुकसान है इसके बारे में transparent तरीके से बात हो RBI के reserves बहुत important होते हैं अगर forex कहीं पर गिरने लगे तो उन reserves को use करना जाना चाहिए उसको राजकोशिये घाटे को कहीं पर उसको पाटने के लिए use नहीं करना चाहिए हम लोगों का आशा है कि शायद इस बार ऐसा नहीं होगा लेकिन सरकार ने आशा के विपरीथी काम किया है The sale of Air India has been going on for the last six years 2014 में जब ये सरकार आई थी तो इन्होंने Air India sale की बात करी थी Special GOMB इस पर था इस पर पाँच मंत्रियों का भी बड़ा विचलेशन हुआ था और आज तक Air India sale हो नहीं पाई है तो मेरा ये मानना है कि अगर Air India की sale सरकार वाकई में कराना चाहती है They have to look for a real investor, they have to look for a real strategic sale सरकार ने भ्रमित करने की बाते कहीं है कभी सरकार ने कहा है, कंट्रोल हमारे हाथ में रहेगा, कोई strategic investor आजाए कभी सरकार ने कहा है कि हम Air India को विभाजित करके उनकी subsidies को अलग sell करेंगे, Air India को अलग sell करेंगे तो पहले सरकार को एक strategic तरह से बताने की जरूरा था कि किस तरह की sale की बात कर रहे आज आप 100% कह रहे हैं, थोड़े दिनों पहले मैंने करा था कि subsidiary sale ही हो रही है, तो अभी कुछ पता नहीं कि sale किस तरीके की हो रही है और ये पिछले 6 साल से चल रहा है, जब हो जाएगी तब हम लोग इसको मानेंगे और अब तो जो commerce minister है, railway or commerce minister हो कहते हैं, अगर मंत्री नहीं होते, तो वही Air India खरीद लेते हैं, इतने अमीर लोग हमाई सरकार में हैं, अच्छी बात है I'm glad you asked me that question, because you know if I was in government, I don't know for how long will I keep blaming a previous regime, I mean for 6 years you keep saying that you inherited something bad, you may have inherited whatever, you've had 6 years to clean it up, you are nowhere close to the clean up, that's point number 1 and point number 2 is there is a larger problem and that's not just specific to the banking sector, that's to the lending situation in general, the NBFC crisis, one of the reasons why consumption is not happening is because the NBFCs are facing a huge liquidity crunch, there is no money that NBFCs have, the government and the RBI together need to devise a strategy, a plan to revive the NBFCs, there is no money for the NBFCs to lend and which is why you see low consumption, so all I will say to the government is that instead of quoting NPS as a red flag and saying that some banks are coming out of the red and all of that, we are consistently hearing of cases of fraud being declared by some of the big lenders, I think it is important that the government of the day decides to resolve issues on its own and not keep blaming what they inherited, they've had 6 years to do things otherwise. Anything else on economy? I mean, we will prefer anything on economy because this is special. I think as a responsible member of the Congress Party, I will only say one thing that I am hearing this from you and I am seeing this on very select TV channels. I don't think there is anything which has come from an official source just yet. I think we will reserve a comment on this and I am sure Mr. Kapil-Sibbal will at an appropriate time respond to this if at all. Thank you. Anything else? Thank you.